Hello students, welcome to Guru mantra iq channel. I am Mithilesh Kumar. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग, class 10th के त्रिकोणमिति का जो अनुप्रयोग हाइट एंड डिस्टेंस का जो चैप्टर दिया गया है प्रश्नावली 9.1 में, उससे संबंधित हम लोगों ने पिछले वीडियो में Introduction और उनके साथ एक दो को एक से नौ पॉइंट एक का एक और दो क्वेश्चन को सॉल्व करके हमने आपको बताया। इस वीडियो में हम लोग तीन से आगे देखने जा रहे हैं। आप शुरू से अंत तक देखिए, आपको आसान तरीके से, आसान से आसान तरीके बताया जाएगा, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा कि कैसे हम इनको सॉल्व करें, हाइट एंड डिस्टेंस के जो क्वेश्चंस होते हैं कैसे सॉल्व करें। अगर फिर भी किसी तरह की प्रॉब्लम आता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख करके भेजें और मैं उनको सॉल्व करके आपको बताऊंगा और आपके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करूंगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं। तीन नंबर का जो सवाल, दो नंबर तो हमने बता दिया था, तीसरे नंबर का बताना था। तो तीसरे नंबर का जो सवाल है वो तीसरे नंबर में सवाल है कि एक ठेकेदार बच्चों को खेलने के लिए एक पार्क में दो फिसलन पट्टी लगाना चाहती है। पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे के लिए वह एक ऐसी फिसलन पट्टी लगाना चाहती है जिसका शिखर डेढ़ मीटर ऊंचाई पर हो और भूमि के साथ तीस डिग्री का तीस डिग्री पर झुका हुआ। मतलब कहने का ये पाँच वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं, पाँच वर्ष से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनके लिए डेढ़ मीटर की ऊंचाई होगा और उसका जो एंगल होगा, कितना एंगल होगा, थर्टी डिग्री का कोण पर झुका हुआ होगा। ऐसा फिसलन पट्टी लगाया जाएगा। जबकि इससे अधिक उम्र के बच्चे के लिए तीन मीटर की ऊंचाई वाला होगा। और ढाल क्या होगा, फिसलन पट्टी लगाना चाहता, ढाल अधिक ढाल भी, अधिक ढाल की फिसलन पट्टी लगाना चाहता जो भूमि के साथ साठ डिग्री का कोण बनाता है। प्रत्येक स्थिति में फिसलन पट्टी की लंबाई क्या होना चाहिए। तो आपने देखा कि दो तरह का फिसलन पट्टी लगाना है, एक तो लगाना पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे के लिए और दूसरा लगाना है पाँच वर्ष से अधिक उम्र के बच्चे के लिए। पाँच वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनके लिए तीस डिग्री के कोण पर झुका हुआ होना चाहिए और ऊंचाई कितना होना चाहिए, डेढ़ मीटर की ऊंचाई होना चाहिए। जबकि पाँच वर्ष से अधिक उम्र के लिए जो कहा गया है तो पाँच वर्ष से अधिक उम्र के लिए तीन मीटर की ऊंचाई वाला होना चाहिए और उसमें झुकाव जो होना चाहिए कितने डिग्री का होना चाहिए, साठ डिग्री के कोण पर बना बनता हुआ हो। ठीक है, फिसलन पट्टी। तो आइए हम लोग इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। कैसे करेंगे, तो बहुत सारा बहुत आसान तरीका है। आप क्या करिए, छोटे बच्चे के लिए मान लीजिए कि ये एक डेढ़ मीटर का एक स्लाइड बना लिया हमने, डेढ़ मीटर का एक खंभा बना लिया और इस पर क्या लगा दिया, ये फिसलन पट्टी लगा दिया। फिसलन पट्टी धरती के साथ लगाए तो धरती के साथ इसको मिला दिए तो क्या हो गया, एक फिसलन पट्टी लगा लिया, ये छोटे बच्चे के लिए फिसलन पट्टी हो गया। अब छोटे बच्चे के लिए फिसलन पट्टी हो गया, ये डेढ़ मीटर का है और ये इसका झुकाव जो फिसलन पट्टी का जो झुकाव है कितने डिग्री पर है, तीस डिग्री पर है। और बड़े बच्चे के लिए क्या कहा था उसने, बड़े बच्चे के लिए तीन मीटर का होना चाहिए, तो ये तीन मीटर का ये खंभा ले लिए, उस पर फिसलन पट्टी लगा दिए, ठीक है। फिसलन पट्टी लगा करके कितने डिग्री पर झुकाव होना चाहिए, साठ डिग्री का, तो साठ डिग्री का झुकाव कर दिए और धरती के साथ है तो ये नाइन्टी डिग्री का कोण एंगल बना दिया, ठीक है। अब हम इनको आसान तरीके से सॉल्व करें। सबसे पहले हम शॉर्टकट तरीके आपको हम बताते हैं कि कैसे आसान से आसान और जल्दी से जल्दी आपके दिमाग में फिट हो जाए या समझ जाए आप। तो देखिए सबसे पहले हम छोटा ये जो त्रिभुज दिया गया छोटा वाला त्रिभुज, तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी यह बताया था कि अगर आपको दिया हुआ ये है और निकालना इसका निकालना, तो बस इन दोनों का रेशियो कर लीजिए, आंसर रेडी हो जाएगा। तो दिया हुआ क्या है, ए बी है, तो ए बी लिख लीजिए, ठीक है। ए बी बटा क्या लिखिए, निकालना क्या है आपको, ए निकालना ए बी दिया हुआ है और निकालना है बी सी निकालना, तो ए बी बटा क्या लिखिए, बी सी लिख दीजिए। तो ए, ए क्या है, ए बी क्या है, ये है लंब, और बी सी क्या है, आ, ल, कर्ण है। तो लंब बटा कर्ण बराबर क्या होता है, तो लंब बटा कर्ण बराबर होता है साइन थीटा। क्या होता है, साइन थीटा होता है। लंब बटा कर्ण बराबर क्या होता है, तो ए बी बटा बी सी, ए बी बटा क्या हो जाएगा, सॉरी ये बी ई है, ए ए बी बटा क्या हो जाएगा, ये बी है और ये ई है, तो क्या हो जाएगा बी ई। तो यहाँ हो जाएगा साइन कितना डिग्री है, तीस डिग्री हो जाएगा। साइन क्यों हो गया, क्योंकि यह लंब है यह कर्ण है, तो लंब बटा कर्ण बराबर साइन थीटा होता है, तो साइन थीटा के जगह पर तीस डिग्री ले लेंगे। ए बी आपको दिया है एक दशमलव पाँच, अब उसका आपको निकालना क्या है, बी ई निकालना है, तो बी ई नहीं दिया है, बराबर क्या हो जाएगा, साइन तीस का मान कितना होता है, एक बटा दो होता है, तो एक बटा दो होता है तो बी ई बराबर क्या हो जाएगा, एक दशमलव पाँच गुना दो कर देंगे यानी तीन हो जाएगा। तो आंसर निकल गया आपको, बस इतना ही करना है। लेकिन इस तरीके से आप बनाइएगा, <coughs> सॉरी, अगर इस तरह से बनाइएगा तो आंसर तो आपको मिल ही जाएगा, लेकिन थोड़ा तरीके से बनाइएगा तो मार्क्स भी आपको मिलेगा, क्योंकि जब यह क्वेश्चन पाँच नंबर में पूछा जाए तो आपको सही तरीके से बनाना होगा। तो लिखना होगा पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए, बच्चों के लिए लगाई जाने वाली फिसलन पट्टी ए बी है, क्या है, ए बी बराबर लगाई जाने वाली फिसलन पट्टी है ना, तो लगाई जाने वाली फिसलन पट्टी तो ये हो गया, नहीं बी ई हो गया। तो इसमें ए बी कितना दिया है, डेढ़ मीटर दिया है, और बी ई क्या है, फिसलन पट्टी की लंबाई है। तो उसमें अब देखिए तो ए ई, ए ई और B, A E B angle कितना है, थर्टी डिग्री है। कोण ए पर क्या है, समकोण भी है। तो जो सब दिया है वो लिख लीजिए। अब एंगल त्रिभुज क्या है, तो बी है, ए है और ई है, तो त्रिभुज बी ए ई में चलेंगे। बी ए ई त्रिभुज में क्या हो जाएगा, तो ए बी बटा क्या हो जाएगा, बी ई लिख देंगे तो ए ई बटा बी ई लिख दिए बराबर साइन तीस डिग्री कर दिए, क्योंकि थीटा तीस डिग्री दिया होता। अब ए बी तुमको डे, आपको डेढ़ मीटर दिया है, बी ई नहीं दिया है, बी ई तो फिसलन पट्टी की लंबाई है, निकालना ही है, तो बराबर सैंतीस का वैल्यू रख दीजिए एक बटा दो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए इसको इससे, तो बी ई बराबर तीन मीटर हो जाएगा। तो आप आराम से लिख सकते हैं फिसलन पट्टी जो पाँच वर्ष के कम उम्र के बच्चे के लिए जो फिसलन पट्टी लगाई गई थी उस फिसलन पट्टी की जो लंबाई बी ई है बराबर तीन मीटर आंसर हो गया, ये एक आंसर निकल गया। अब निकालना पाँच वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के लिए निकालना है, तो पाँच वर्ष से अधिक उम्र के लिए बच्चों के लिए निकालना है तो फार्मूला क्या हो जाएगा, देखिए तो सबसे पहले त्रिभुज बताइए क्या होगा, सी ए और डी हो जाएगा, सी ए डी त्रिभुज होगा। अच्छा सी ए डी त्रिभुज में चलेंगे तो सी ए डी त्रिभुज में क्या हो जाएगा, तो आपको निकालना इसका ना, दिया क्या हुआ, ई दिया हुआ, यहाँ से लेकर यहाँ तक दिया, कितना दिया यहाँ से लेकर यहाँ तक तीन मीटर दिया हुआ, कितना दिया हुआ है तीन मीटर आपको दिया गया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है तीन मीटर दिया है, और निकालना ये है तो आपको पता है कि इस त्रिभुज में सी ए डी में क्या हो जाएगा, सी ए बटा या ए सी बटा क्या हो जाएगा, सी डी हो जाएगा, ए ए सी बटा क्या हो जाएगा, ए सी बटा सी डी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सी डी हो जाएगा, ठीक है। तो ए सी बटा लिख दीजिए सी डी, और थीटा कितना दिया है, ए सी लंब, ये तो आपको लंब ना हो गया और ये कर्ण होता है, लंब बटा कर्ण बराबर क्या होता है साइन थीटा, तो थीटा का मान सिक्सटी डिग्री लगा दीजिए, बस आंसर रेडी हो जाएगा। ए सी बटा सी डी बराबर साइन साठ डिग्री, साइन साठ, ए सी कितना दिया है तीन मीटर दिया है, सी डी नहीं दिया है, पता छोड़ दीजिए। साइन साठ का वैल्यू कितना होता है रूट थ्री बाई टू होता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए तो सी डी रूट थ्री बराबर क्या हो जाएगा, सी डी रूट थ्री बराबर तीन दूना छः हो जाएगा। तो उसके बाद सी डी बराबर क्या लिखिएगा, सी डी बराबर रूट थ्री जब इस साइड चला जाएगा तो अपॉन में हो जाएगा सिक्स अपॉन रूट थ्री हो रूट थ्री हो जाएगा। अब रूट थ्री नीचे में रूट नहीं रहता है, परिमेयकरण कर लेंगे, परिमेयकरण कर लेंगे तो six six upon root three हो गया, सिक्स अपॉन रूट थ्री तो रूट थ्री नीचे में तो रूट थ्री ऊपर और नीचे दोनों में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो सिक्स और रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, सिक्स रूट थ्री हो जाएगा, root three root three multiply करेंगे तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्स रूट थ्री बटा थ्री हो गया, तो थ्री को सिक्स से डिवाइड कर दीजिए तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, तो टू रूट थ्री हो जाएगा, टू रूट क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। तो अतः फिसलन पट्टी की लंबाई बी ई बराबर कितना निकला था, तीन मीटर निकला, और सी डी बराबर कितना निकला, सी डी बराबर निकला टू रूट थ्री मीटर निकला आपको। तो इस तरह से यह क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाता है। अब हम लोग चलेंगे अगले क्वेश्चन, चौथे नंबर के क्वेश्चन की ओर चलेंगे, ठीक है। चौथे नंबर के क्वेश्चन में दिया गया है भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, तो भूमि के एक बिंदु से मीनार के पाद बिंदु से कितने मीटर दूरी पर है, तो 30 मीटर की दूरी पर। मैं हम आपसे पहले पूछते हैं, यदि मान लीजिए यह मीनार है तो ये आपका शिखर हो गया, तो नीचे वाला क्या हो गया, पाद बिंदु हो गया, ध्यान रखिए। तो पाद बिंदु कहते हैं नीचे वाला जो जमीन से सटा हुआ भाग रहता है किसी भी चीज का, जो जमीन से कोई बस जो स्टैंडिंग लाइन है या किस कोई भी चीज़ है तो इस तरह से जैसे मान लीजिए ए है या बी है तो बी इसका क्या हो गया, पाद बिंदु, क्योंकि ये जमीन से सटा हुआ है इसलिए पाद बिंदु हो गया। और जो ऊपर वाला टॉप पॉइंट होता है उसको क्या कहते हैं, शिखर कहते हैं। क्या कहते हैं, शिखर कहते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, तो भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के, तो मीनार मान लीजिए ए बी मीनार है, तो मीनार के पाद बिंदु, पाद बिंदु बी हो गया, से तीस मीटर की दूरी पर, किस कितना मीटर की दूरी पर, तो कह रहा है कि इसमें तीस मीटर की दूरी पर है, तीस मीटर के भूमि के पाद बिंदु मान लीजिए ये है, भूमि का पाद बिंदु से क्या हो गया, तो भूमि के पाद बिंदु से कितना मीटर दूरी पर, तीस मीटर की दूरी पर एगो मीनार खड़ा हुआ है, ठीक है। तो मीनार के शिखर का उन्नयन कोण कितना डिग्री है, तीस डिग्री है। मीनार के यह जो है आपको कितना डिग्री दिया है, तीस डिग्री दिया हुआ है, तो तीस डिग्री आपको पता चल गया। उसके बाद देखिए तो तीस मीटर की दूरी पर है और शिखर का उन्नयन कोण भी तीस, तो मीनार की ऊंचाई का, तो मीनार की ऊंचाई कितना है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो एक तो सबसे पहले आप मीनार बना लेते हैं और फिर कहता है कि भूमि के एक पाद बिंदु से इधर कितना डिग्री पर, तीस मीटर की दूरी पर, ये तीस मीटर यहाँ बीच की दूरी है। और फिर कहता है कि इसके बीच का कोण कितना बनता है, तो शिखर का जो भूमि के शिखर है ना, इसका उन्नयन कोण तीस डिग्री बनता है। तो सिंपल है, आपको दिया है ई न है और निकालना है मीनार की ऊंचाई ना, तो क्या लिखिएगा, इतना बटा क्या लिख दीजिएगा, इतना लिखिए या इतना बटा क्या लिखिए, इसको लिखिए, एक ही बात है। तो आप क्या करना चाहेंगे, तो सबसे पहले जो दिया गया है वो लिख लीजिए। ए बी क्या है, मीनार की ऊंचाई है, तो लिख लीजिए। बी सी क्या है, तीस मीटर दूरी है, तीस मीटर क्या है, तो भूमि के एक बिंदु से मीनार के पाद बिंदु की दूरी है। भूमि का एक बिंदु सी मान लीजिए, सी से बी की पाद बिंदु की दूरी है, ठीक है। उसके बाद चलिए कोण बी बराबर कितना दिया, ये कितना है, नब्बे डिग्री है, तो नब्बे डिग्री बराबर मतलब समकोण है। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी ना हो गया, तो त्रिभुज ए बी सी में क्या हो जाएगा, निकालना क्या है, दिया क्या हुआ है, तो निकालना है आपको ए बी मीनार की ऊंचाई है, दिया क्या है बी सी दिया, तो ए बी बटा क्या कर देंगे, बी सी कर देंगे। तो ए बी बटा बी सी बराबर लंब बटा ई क्या हो गया, ये आपका लंब हो गया, ये आधार हो गया, तो लंब बटा आधार बराबर क्या होता है, टेन तीस डिग्री होता है, तो टेन तीस डिग्री लिख लीजिए। अब क्या हो जाएगा, ए बी बटा बी सी टेन तीस का मान कितना होता है, वन बाई रूट थ्री लिख दीजिए। उसके बाद क्या रख दिए, टेन तीस का वैल्यू एक बटा रूट थ्री लिख लीजिए। अब ए बी को रूट थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए, तीस को वन से कीजिए, तो ए बी रूट थ्री बराबर तीस हो जाएगा। जब ए बी रूट थ्री बराबर तीस हो जाएगा तो ए बी बराबर कितना होगा, तो तीस बट्टा क्या हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। तो ए बी बटा ए बी बराबर तीस बटा रूट थ्री हो गया, तो इसका परिमेयकरण करेंगे, क्यों करेंगे, तो रूट थ्री नीचे में नहीं रहता, तो तीस बटा रूट थ्री है तो रूट थ्री ऊपर से भी मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे भी मल्टीप्लाई कर देंगे, तो तीस रूट थ्री और बटा रूट थ्री रूट थ्री गुना करेंगे तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो थ्री से अब क्या कर देंगे, रूट तीस को कैंसिल कर देंगे, थ्री टू टेन थर्टी हो जाएगा, तो ten root three metre answer हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो लगता है हाइट एंड डिस्टेंस जो चैप्टर होता है बहुत भारी है, लोगों को देखने में लगता है, लेकिन सच में ये बहुत आसान चैप्टर है। देखिए ना, जो दिया रहता है और जो निकालना होता है उसको दोनों को रेशियो कर दीजिए और फार्मूला लगाइए, आंसर रेडी हो जाएगा, इसमें कोई परेशानी होने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन में दिया गया भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। पतंग में लगी डोर को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बाँध दिया गया है और भूमि के साथ डोरी का झुकाव 60 डिग्री है। यह मानकर कि डोरी में कोई ढी कोई ढील नहीं है, डोरी की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो क्या है, सबसे पहले आपको दिया गया क्वेश्चन कि एक भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर, तो भूमि से कितना मीटर की ऊंचाई पर, तो ये देखिए भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर ये है, क्या उड़ रहा है, एक पतंग उड़ रहा है। मान लीजिए पतंग है, जो दिखाई दे रहा है वो क्या है, पतंग है। तो कितना मीटर की ऊंचाई पर, तो 60 मीटर की ऊंचाई पर पतंग उड़ रहा है। फिर कहता है कि पतंग में रस्सी लगा हुआ है, पतंग में क्या लगा हुआ है, रस्सी लगा। पतंग में लगी डोर को अस्थायी रूप से, परमानेंट नहीं, अस्थायी रूप से सी बिंदु पर क्या कर दिया गया, बाँध दिया गया। और उसका झुकाव कितना है, तो झुकाव है 60 डिग्री का झुकाव, यानी कोण कितना डिग्री का बना लेता है, 60 डिग्री का। किसके साथ, धरती के साथ। तो 60 डिग्री का कोण बना लेता है। तो पूछ रहा है कि डोरी का जो लंबाई है ये कितना लंबाई है, तो दिया हुआ क्या है, सबसे पहले आपसे पूछते हैं, दिया हुआ ई है और निकालना क्या है, ये निकालना आपको, क्या निकालना है, तो ए सी निकालना। दिया है ए बी, ए बी क्या है, तो ए बी है पतंग की जो धरती से ऊंचाई है पतंग की, वो है। तो मान लिख लिए हल, माना ए बी कितना दिया है, 60 मीटर। क्या है ये 60 मीटर, तो भूमि से ऊपर उड़ रही पतंग की ऊंचाई है। ए सी क्या है, तो ए सी पतंग में लगी डोरी है। तो A C B angle A C B अगर की बात करें, ए सी बी की बात करें तो ए सी बी कितना है, 60 डिग्री है। बी पर क्या है, समकोण है, लिख लीजिए। अब त्रिभुज कौन सा हो जाएगा, ए बी सी में चलेंगे। ए बी सी में क्या दिया क्या है, तो ई दिया हुआ, और निकालना क्या है, ये निकालना है। तो ए बी बटा क्या हो जाएगा, ए सी हो जाएगा, और फार्मूला हो जाएगा लंब बटा ई, लंब हो गया ई, कर्ण हो गया इतना। लंब बटा कर्ण बराबर क्या होगा, साइन साठ डिग्री हो जाएगा। तो लंब बटा कर्ण बराबर जब साइन साठ डिग्री हो गया तो ए बी कितना दिया, साठ है, तो साठ लिख दीजिए, ए सी छोड़ दीजिए, साइन साठ का मान root three by two cross multiplication कर दीजिए, क्या हो जाएगा, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ए सी रूट थ्री हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस हो जाएगा। तो ए सी रूट थ्री बराबर क्या हो गया, ए सी रूट थ्री बराबर साठ दूना एक सौ बीस हो गया ना, एक सौ बीस लिख दीजिए, ठीक है, एक सौ बीस लिख दिए। अब ए सी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी बराबर एक सौ बीस बटा रूट थ्री हो जाएगा, और रूट थ्री नीचे में नहीं रहता, परिमेयकरण करना पड़ता है, तो हम क्या करेंगे, एक सौ बीस बटा रूट थ्री और रूट थ्री गुना रूट थ्री ऊपर नीचे कर देंगे, तो एक सौ बीस रूट थ्री बटा रूट थ्री रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, थ्री होगा, थ्री से एक सौ बीस में डिवाइड करेंगे तो तीन चौके तीन चौके बारह यानी चालीस हो जाएगा, तो चालीस रूट थ्री, चालीस टाइम्स में कट जाएगा ना, तो चालीस रूट थ्री मीटर आंसर हो गया। इस तरह से आप आसान से इसका सॉल्व करके बना सकते हैं। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन बहुत आसान है, इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए क्वेश्चन क्या दिया है ये देखते हैं हम लोग। डेढ़ मीटर लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊँचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है, मतलब तीस मीटर ऊंचा एक भवन है और उससे कुछ दूरी पर लड़का खड़ा है, डेढ़ मीटर लंबा। लड़का कितना मीटर लंबा है? तो डेढ़ मीटर लड़का लंबा है, कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब मान लीजिए यह डेढ़ मीटर लड़का है, सी ई है डेढ़ मीटर लड़का, ई भवन की ओर जाता है, मान लीजिए यह भवन है ये, ठीक है, तो तीस मीटर की दूरी पर है। ये लड़का जो है कितने दूरी पर है? तो कह रहा है कि सॉरी एक मिनट, तीस मीटर ऊंचा भवन है, इसमें क्या है, तीस मीटर एक ऊंचा भवन है। तो ए बी जो है एक भवन है और ये ए बी क्या, ए बी नहीं, ए और जी क्या है, ए से लेकर जी तक एक भवन है, ठीक है। और कहता है कि डेढ़ मीटर लंबा एक लड़का है, तो डेढ़ मीटर लंबा लड़का है, इधर तीस मीटर क्या है, भवन है। तो कहता है कि डेढ़ मीटर लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊंचे भवन की कुछ दूरी पर खड़ा है, इससे कुछ दूरी पर यहाँ खड़ा है, ये पता नहीं कितना दूरी पर खड़ा है, परंतु ये कह रहा है कि ये भवन है और लड़का ये है, ये भवन से तीस मीटर कुछ दूरी पर खड़ा है, डेढ़ मीटर लंबा लड़का है, ठीक है। अब कहता कि जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है, जब लड़का यहाँ से इस पॉइंट से यानी पॉइंट ई से या सी से जाना चलता है तो यहाँ आ जाता है, तो क्या चला जा, आता है तो डी ई एफ के पास चला जाता है। कहता है जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तो यहाँ से यहाँ तक आता है, तो उसके आंख से भवन के शिखर का उन्नयन को, तब इसके आंख से आंख तो इसका यहाँ होगा, तब इसके आंख से यहाँ जो कोण बन रहा था तो कहता अब जो है उन्नयन कोण तीस डिग्री से साठ डिग्री हो जाता है। इसका मतलब यहाँ तीस डिग्री बनता था, आगे यहाँ जब आया तो साठ डिग्री का बनने लगा हो जाता है। तो बताइए वह भवन की और कितनी दूरी तक चलकर गया। तो पूछ रहा है कि यह भवन की और जो इतना दूरा दूरी गया है, कितना दूरी है, वो डिस्टेंस उसका क्या है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, समझने में बहुत आसान है। कहिए कैसा, कैसे समझने में आसान है ये। आपको निकालना क्या है सबसे पहले ये जानिए, सी डी निकालना है। तो सी डी कैसे निकलेगा, तो आपको अगर हम पूछते हैं यहाँ से लेकर के, अगर यहाँ से बी से लेकर के सी तक आपको पता हो जाए, मान लो जी, मान लीजिए बी से सी तक दस है और आपको पता हो जाए बी से लेकर डी तक, बी से डी तक मान लीजिए आपको पता चल गया क्या छः है, तो क्या हो जाएगा, दस में से छः चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो सिंपल है, ये निकालने के लिए क्या निकालना पड़ेगा, सबसे पहले हमको निकालना पड़ेगा यहाँ से यहाँ तक की लंबाई, फिर यहाँ से यहाँ तक की लंबाई, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक को निकालने के लिए तो एक बड़ा त्रिभुज होगा, ये बड़ा वाला त्रिभुज होगा। फिर नज़दीक यहाँ से निकालने के लिए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक को निकालने के लिए, छोटा निकालने के लिए छोटा वाला त्रिभुज साठ डिग्री वाला होगा, ठीक है। तो चलते हैं, सबसे पहले जो दिया है उसको लिखते हैं, ठीक है। तो दिया क्या है, तो ए जी बराबर तीस मीटर, तो ए जी बराबर क्या है, ए से लेकर के जी तक भवन है तो भवन की ऊंचाई है तीस मीटर, ठीक है। तो ए जी बराबर तीस मीटर भवन की ऊंचाई है। सी ई देखिए, सी ई कितना है, लड़का सी ई है, डेढ़ मीटर लंबा एक लड़का है, तो डेढ़ मीटर लंबा एक लड़का है। अब सी ई बराबर क्या होगा, ई सी ई जितना होगा उतना ही तो बी जी भी होगा ना, तो सी ई बराबर बी जी बराबर डेढ़ मीटर कर दिए, ठीक है। जितना ये होगा उतना ही भी तो यह भी ना होगा। चलिए चलिए यह भी समझ में आ गया, तो इस डेढ़ मीटर तो वह भी डेढ़ मीटर है। उसके बाद चलिए ए बी बराबर तीस मीटर, ए बी बराबर कितना, ए बी बराबर आपको दिया है इसका तीस मीटर, तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ए बी बराबर हम लोग यहाँ देखिए ए बी बराबर जो होगा तो ए बी, ये आपका ए बी हो गया। तो ए बी निकालना होता, अगर ये आपको डेढ़ मीटर दिया, टोटल आपको यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देखिए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको दिया है तीस मीटर, ठीक है। और ये लड़का की जो लंबाई डेढ़ मीटर है, ये डेढ़ मीटर तो यहाँ है, तो पूरे तीस मीटर में से ये लड़का की लंबाई जो इतना कट गया है यानी डेढ़ मीटर हट जाएगा तो आपको निकल जाएगा, ये ए बी की लंबाई निकल जाएगा। तो ए बी जो है, ए बी कितना हो जाएगा, तो तीस मीटर में से डेढ़ मीटर चला जाएगा। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ एक मिनट आप रुक जाइए, ये यहाँ से यहाँ इस तरह से ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक, चलिए यहाँ तक कितना हो जाएगा, तो तीस मीटर माइनस डेढ़ मीटर हो जाएगा ना, तो साढ़े अट्ठाईस मीटर हो जाएगा। यानी आपको ए बी की लंबाई कितना हो जाएगा, साढ़े अट्ठाईस मीटर हो जाएगा। इसलिए हमने लिखा ए बी बराबर तीस मीटर माइनस डेढ़ मीटर बराबर साढ़े अट्ठाईस मीटर, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गया कि यहाँ जो ए बी है कितना मीटर है, तो साढ़े अट्ठाईस मीटर है, क्योंकि डेढ़ मीटर तो लड़का की लंबाई है, तो लड़का की लंबाई तो डेढ़ मीटर छट न गया, तो इसीलिए पूरे तीस भवन के शिखर की ऊंचाई जो है तीस मीटर, क्योंकि लड़का अपने आंख से, यहाँ उनका आंख है और आंख से भवन के शिखर का उन्नयन को तीस डिग्री से साठ डिग्री होता है, ना कि भूमि के पाद बिंदु से होता है, यानी लड़के के पाद बिंदु से होता है, ठीक है। तो ये बात है, आपको आंख से निकालना है तो डेढ़ मीटर को हटा करके चलेंगे, ठीक है। सी डी भवन की ओर, सी डी जो है, सी डी, ये देखिए सी डी क्या है, तो भवन की ओर, ये भवन की ओर बिंदु सी से चली गई दूरी है। सी डी क्या है, सी डी क्या था, सी डी जो है यहाँ सी बिंदु सी से डी की ओर, यानी सी इसके भवन की ओर चली गई दूरी है। सी डी क्या है, भवन की ओर चली गई दूरी है, और निकालना भी आपको यही है, ठीक है। तो चलते हैं निकालेंगे। सबसे पहले कौन सा त्रिभुज लीजिएगा, सबसे पहले अगर आप इसको निकालना चाहते हैं तो ए बी डी लीजिए, नहीं आपको इसको नहीं निकाल करके सबसे पहले पूरा यहाँ से यहाँ तक निकालना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ से यहाँ तो बड़ा वाला त्रिभुज लिए, तो त्रिभुज बड़ा वाला त्रिभुज का नाम क्या हो जाएगा, ए बी सी हो जाएगा। तो चलिए क्या लेते हैं हम लोग, पहले सबसे पहले बड़ा वाला त्रिभुज ले लेते हैं ए बी सी। कोण बी बराबर क्या हो जाएगा, समकोण हो जाएगा, तो कोण बी बराबर तो सच में समकोण है ही। ए सी बी, यहाँ देखिए ए सी बी बराबर जो दिया गया पहले लिख लीजिए ए और ए, ये ए हो गया, सी कितना हो गया, ये तीस डिग्री हो गया, तो ए, ए सी बी यानी ई कितना डिग्री है, तीस डिग्री, तो ये लिख लीजिएगा ए सी बी बराबर तीस डिग्री लिख लिए, ए सी बी बराबर तीस डिग्री लिख लिए। अब हम लोग चल रहे हैं ए बी सी ट्रायंगल में क्या हो जाएगा, निकाल दिया क्या हुआ, आप ये देखिए दिया हुआ है आपको कौन सा चीज, तो दिया हुआ है आपको ए बी दिया हुआ है, निकालना क्या है, बी सी निकालना, तो ए बी बटा बी सी कर लीजिए, तो ए बी बटा बी सी कर लीजिएगा तो ए बी बटा बी सी बराबर टेन तीस डिग्री हो जाएगा, तो ए बी बटा बी सी बराबर टेन तीस डिग्री हो गया, तो ए बी की वैल्यू कितनी दी गई है, साढ़े अट्ठाईस दिया, बी सी नहीं पता है तो छोड़ दीजिए, टेन तीस का वैल्यू क्यों टेन तीस ही लेंगे, क्योंकि ए बी है लंब बी सी है आधार, लंब बटा आधार बराबर क्या होता है, टेन टेन थीटा होता है, इसलिए टेन तीस डिग्री वैल्यू आपको थी तीस डिग्री पर झुका हुआ है, इसलिए तीस डिग्री ले लेंगे, ठीक है। तो साढ़े अट्ठाईस को और रूट थ्री को मल्टीप्लाई कर देंगे और बी सी को एक से मल्टीप्लाई करते हैं, बी सी बराबर साढ़े अट्ठाईस पॉइंट आठ, अट्ठाईस point five into root three metre हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बी सी निकल गया है, कहाँ से कहाँ तक निकल गया, पूरा यहाँ से बी से लेकर के सी तक निकल गया। अब निकालना छोटा त्रिभुज, छोटा त्रिभुज क्या है, तो छोटा त्रिभुज है ए बी डी में चलेंगे, जिसमें एंगल साठ डिग्री दिया हुआ है और बी पर समकोण है, तो वही चीज लिख लीजिए आप। फिर से क्या लिखेंगे, तो ए बी, अब ए बी डी में बी बराबर नब्बे डिग्री और ए डी बी बराबर साठ डिग्री लिख लीजिए। अब निकाल दिया क्या है, ए बी आपको दिया हुआ है, निकालना बी डी है, तो ए बी आपको क्या है, ये दिया हुआ है, देखिए ए बी जो है आपको यहाँ ए बी साढ़े अट्ठाईस मीटर दिया हुआ है, निकालना बी डी है, तो ए बी बटा क्या कर देंगे बी डी, तो ये लंब है ये आधार, तो लंब बटा आधार बराबर क्या होता है टेन, टेन थीटा होता है, तो टेन थीटा के थीटा की जगह क्या लेंगे, साठ डिग्री दिया तो साठ डिग्री ले लेंगे, ठीक है। तो फिर से चलते हैं, साढ़े अट्ठाईस बटा क्या हो जाएगा बी डी हो जाएगा, और टेन साठ का मान क्या होता है रूट थ्री है, नहीं कुछ है तो अपन में वन दे दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लीजिए, बी डी रूट थ्री हो जाएगा, बी डी रूट थ्री बराबर अट्ठाईस दशमलव पाँच हो जाएगा, तो बी डी बराबर क्या हो जाएगा, बी डी बराबर रूट थ्री इधर चला जाएगा तो अट्ठाईस दशमलव पाँच बटा रूट थ्री हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, अट्ठाईस दशमलव पाँच बटा रूट थ्री और रूट थ्री नीचे में नहीं रहता तो परिमेयकरण करते हैं, तो रूट थ्री रूट थ्री ऊपर में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो अट्ठाईस दशमलव पाँच रूट थ्री बटा रूट थ्री गुना रूट थ्री करेंगे थ्री होगा, और थ्री से इसको डिवाइड कर दीजिए, थ्री को अट्ठाईस दशमलव पाँच कितना बार में कट जाएगा, नौ दशमलव पाँच बार में, तो नौ दशमलव पाँच रूट थ्री हो जाएगा। तो आपको क्या निकल गया, आपको बी डी भी निकल गया, बी डी भी निकल गया, कितना निकला, नौ दशमलव पाँच रूट थ्री निकल गया। तो सबसे पहले आपको क्या सब निकल गया, तो यहाँ देखिए फिगर में देखिए आपको बी सी निकल गया, पूरा फुल निकल गया, उसके बाद बी डी निकल गया, दोनों निकल गया। तो बी सी में से बी डी घटा देंगे तो सी डी की दूरी नहीं निकल जाएगा, तो लिखेंगे अब लिखेंगे अतः या भवन की ओर चली गई दूरी सी डी बराबर, तो बी सी घटा क्या कर देंगे बी डी कर देंगे। तो बी सी कितना आया था अट्ठाईस दशमलव पाँच रूट थ्री, और बी डी कितना है नौ दशमलव पाँच रूट थ्री, तो घटा दीजिएगा तो क्या हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव पाँच, दोनों में कॉमन रूट थ्री ले लेंगे, अट्ठाईस दशमलव पाँच में से नौ दशमलव पाँच घटा दीजिएगा तो उन्नीस रूट थ्री मीटर हो जाएगा, ये आंसर है आपका, ठीक है। तो हम लोग सातवें नंबर के क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस हाइट एंड डिस्टेंस का जो क्वेश्चन से दिया गया है 9.1 में, इसका एक ही कॉन्सेप्ट है, जो दिया रहता है और जो निकालना होता है एक दूसरे को रेशियो कर दीजिए, आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो बस आपको कुछ करना ही नहीं इस क्वेश्चन में, केवल फिगर को जो आप ड्रॉ करने में सक्सेसफुल रह जाते हैं, फिगर अगर ड्रॉ हो जाता है आपसे तो समझ जाइए आपसे आराम से यह क्वेश्चन बन जाएगा, इसमें कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। तो क्वेश्चन दिया गया सातवें नंबर में, क्या दिया गया है, भूमि के एक बिंदु से बी एक बीस मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर, भवन है, मान लीजिए कि ये आपका क्या है, 20 मीटर ऊंचा एक भवन है, बीस, बीस ये बीस मीटर ऊंचा भवन है, तो कहता भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार, इस पर एगो संचार मीनार ए बी लगा दिए, चलिए लग गया।
संचार मीनार संचार मीनार का के तल और शिखर तो संचार मीनार ए बी है तो तल क्या होगा? बी हो जाएगा, शिखर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। तो संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण पैंतालीस डिग्री और साठ डिग्री है। तो संचार मीनार का शिखर जो है, शिखर का जो है कितना डिग्री है? सॉरी, तल का कितना? पैंतालीस डिग्री और शिखर का साठ डिग्री। तो बी है तल तो तल का कितना? पैंतालीस डिग्री होगा, यहाँ से क्या कितना होगा? साठ डिग्री होगा। तो चलिए तो इस प्रकार से भूमि के एक बिंदु पर इस तरह से इस तरह की घटना घट रही है, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व कैसे करें? तो सबसे पहले हल चलेंगे। तो बीसी बराबर आपको क्या दिया है? बीसी बराबर 20 मीटर। क्या है बीसी? तो भवन की ऊंचाई है। ए बी बराबर कितना दिया है? मान लीजिए एच एच मीटर है, माना एच एच भवन के शिखर पर लगी क्या है? संचार मीनार की ऊंचाई है। ए बी क्या है? संचार मीनार की ऊंचाई है। ए बी बराबर एच ले लेंगे, ठीक है। अब क्या दिया है? B angle B D C दिया है, तो बी डी और सी दिया, कितना दिया? पैंतालीस डिग्री। उसके बाद angle A E C, A E C कितना दिया? साठ डिग्री दिया, तो साठ डिग्री लिख लीजिए। बी सी पर क्या है? समकोण है, तो समकोण लिख लीजिए। उसके बाद चलेंगे कहाँ? बी सी डी में, किसमें चलेंगे? तो बी छोटा वाला त्रिभुज बी सी डी में चलेंगे। तो बी सी डी में चलेंगे तो क्या हो जाएगा? दिया क्या है? बी सी दिया है, निकालना क्या है? सी डी निकालना है। तो बी सी बटा क्या कर देंगे? सी डी कर देंगे बराबर टेन पैंतालीस डिग्री, यानी लंब बटा आधार बराबर क्या होता है? टेन थीटा, थीटा का मान पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री लिख लीजिए। तो अब क्या हो जाएगा? बी सी टेन पैंतालीस का मान क्या है? एक होता है, तो बी सी बटा सी डी बराबर एक हो जाएगा। तो बी सी कितना दिया? बीस मीटर, सी डी लिख दे दें, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर देंगे तो सी डी बराबर बीस मीटर आ जाएगा। यानी आपको निकल क्या गया है? तो आपको यहाँ से यहाँ तक भी निकल गया, बीस मीटर ये भी है, बीस मीटर इधर भी निकल गया। अब आपको निकालना क्या है? तो यहाँ से ए से लेकर के निकालना है, कहाँ तक निकालना है? तो सी तक निकालना है। तो चलिए एक त्रिभुज पहले सबसे बड़ा त्रिभुज का क्या नाम हो जाएगा? ए सी डी लिखेंगे। क्या लिखेंगे? ए सी डी, क्योंकि हम लोग B D B C D तो निकाल लिए, तो अब ए सी डी निकालेंगे। चलिए ठीक है, तो ए सी सबसे पहले हम आपको बता दें ए सी ई लिखा हुआ, तो ए सी ई तो है ही नहीं कहीं, तो ए सी इसको डी बना, ये डी है, तो यहाँ हमको क्या मिस्टेक हो गया है, यहाँ डी लिख दीजिएगा ए सी डी। तो ए सी डी में क्या हो जाएगा? तो ए सी डी में आप देखिए तो ए सी डी में ए सी और डी में क्या हो जाएगा? तो ए सी बटा क्या लिखेंगे? सी डी लिखेंगे, लंब बटा आधार लिखेंगे। तो ए सी बटा सी डी लिख लिए, सी डी लिख लिए, बराबर टेन कितना डिग्री है? साठ डिग्री है, तो साठ डिग्री लिख लीजिए। उसके बाद ए सी आपको कितना दिया? बीस प्लस एच, ए सी देख लीजिए हम, ए सी यहाँ यहाँ तक यहाँ तक बीस है, यहाँ से यहाँ तक एच है, तो टोटल कितना हो जाएगा यहाँ से लेकर के बीस प्लस एच हो जाएगा कि नहीं? नहीं होगा, तो बीस प्लस एच हो जाएगा। तो हमने इसलिए डायरेक्ट आपको बिना कहे हुए लिख दिए ए सी बटा सी डी एंड ए सी बराबर क्या लिया? बीस प्लस एच डायरेक्ट हम लिख दिए। और सी डी कितना दिया है? बीस मीटर दिया हुआ है। चलिए सी डी आपको देख लीजिए बीस मीटर दिया हुआ, सी डी कितना दिया? बीस मीटर आपको दिया हुआ, अभी निकाले थे सी डी बराबर कितना निकाले थे? बीस मीटर निकाले थे।
तो क्या हो जाएगा, बीस प्लस एच बटा बीस हो जाएगा और बराबर टेन साठ का वैल्यू रूट थ्री होता है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, वन बटा वन कर देंगे तो बीस प्लस एच हो जाएगा, और बीस को रूट थ्री से करेंगे तो बीस रूट थ्री हो जाएगा। तो अब क्या करेंगे, तो बीस रूट थ्री है, इधर क्या है बीस है, तो इसको एक साइड कर लेंगे तो एच बराबर बन जाएगा। तो एच बराबर क्या होगा, बीस रूट थ्री माइनस बीस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, बीस कॉमन ले लेंगे, बीस क्या ले लेंगे, बीस रूट थ्री माइनस बीस है ना, तो दोनों में बीस बीस मिल रहा है तो बीस कॉमन ले लेंगे, इसमें बच जाएगा रूट थ्री, तो रूट थ्री बीस से भगा देंगे बीस में तो एक बचेगा, तो रूट थ्री माइनस वन यानी बीस इंटू यानी twenty into root three minus one metre इसका आंसर हो जाएगा। तो मुझे विश्वास है कि आपको किसी तरह की परेशानी त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग के किसी भी क्वेश्चन को लेकर के आपको किसी तरह की परेशानी लगभग नहीं होगी। अगर फिर भी अगर आपको परेशानी होती है तो आपको डायरेक्ट कमेंट बॉक्स के जरिए या व्हाट्सएप के जरिए, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहता है, आप डायरेक्ट हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you, thank you for watching this video. अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे आठवें नंबर के क्वेश्चन से, ठीक है।
Peace.